कटहल की सब्ज़ी खाने में सही में बहुत अच्छा लगता है और आज मैं बनाऊंगी बिल्कुल सूखी प्याज की कटहल की सब्ज़ी। तो मैंने इसे काटने के लिए पेपर बिछाया है चॉपिंग बोर्ड के ऊपर। तो चलिए इसे काट लेते हैं। तो मार्केट में एकदम ताज़ी ताज़ी कटहल मिल रहे थे, तो मैंने सोचा क्यों ना इसे घर ले जाके इसका टेस्टी सूखी सब्जी बनाया जाए। बहुत कोई क्या करते हैं ना, इसे मार्केट से ही काट के ला सक लाते हैं। तो इसे मार्केट से भी काट के आप ला सकते हैं, पर घर में भी काटना इसे बहुत आसान है। तो देखिए कितना फ्रेश कटहल है, अंदर से भी ये बहुत ज़्यादा प्यारे हैं। ऐसे कटहल खाने में सही में बहुत टेस्टी लगता है। ये बहुत ज़्यादा छोटे भी नहीं या बहुत ज़्यादा बड़े साइज़ के भी नहीं, मीडियम साइज़ के हैं। तो मैंने हाथ में बहुत अच्छे से सरसों तेल लगा लिया है और पेपर मैंने इसलिए बिछाया है ना कि चॉपिंग बोर्ड गंदा ना हो, क्योंकि इससे गम जैसे निकलते हैं तो जो नाइफ़ है या चॉपिंग बोर्ड है वो गंदे हो जाते हैं, तो उसे निकालना मुश्किल हो जाता है। तो इसीलिए मैंने नाइफ़ में भी सरसों तेल लगा लिया है और अपना हाथों में भी अच्छे से सरसों तेल लगा लिया है। अब इसका छिलका देखिए जो बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं। ऐसे कोई घबराने का बात नहीं कि इसे काटना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, बिल्कुल हार्ड नहीं है। और बीच में जो सफ़ेद वाला हिस्सा है ना, इसे अलग कर लेना है क्योंकि इसका कोई टेस्ट नहीं है, इसीलिए इसे आप अलग कर सकते हैं। और दुकान से अगर काट के ले आएंगे ना, कभी-कभी होता है क्या ना, वो लोग ज़्यादा से ज़्यादा ये वाला पोर्शन ऐड ही कर देते हैं। मैंने इसका पीस जो काटा है ना, वो हल्का सा मोटा ही रखे हैं। मैं जैसे सब्जी बनाने जा रही हूँ, इससे क्या होता है ना, थोड़ा सा मोटा सा ही काटे तो ही अच्छा है। काट के इसे तुरंत पानी में डालना पड़ता है, नहीं तो ये काला सा हो जाते हैं। तो इसीलिए काटने के तुरंत बाद मैं तुरंत इसे पानी में डाल दिया। तो सारे जो कटहल है ना, वो बहुत ही अच्छे से मैंने झटपट से काट लिया है। इसे काटने में बिल्कुल परेशानी हमें नहीं हुआ। अब मैंने लिया है एक प्रेशर कुकर। प्रेशर कुकर में इसे उबाल लेती हूँ। आप चाहे तो कोई दूसरा बर्तन में भी इसे उबाल सकते हैं, पर प्रेशर कुकर में एक सीटियाँ लगाने से ये बहुत अच्छे से पक जाते हैं। तो हाथ में सरसों तेल लगाया था तो हाथ भी बिल्कुल मेरा काला नहीं पड़ा। तो चलिए मैंने प्रेशर कुकर में कटहल को ऐड कर लिया है। अब इसमें डालना है पानी। तो पानी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना है, मतलब कटहल को ऊपर तक ही रहने देना है, कटहल से थोड़ा सा नीचे तक पानी रहेगा। देखिए बिल्कुल ऐसे। अब इसमें ऐड करना है नमक, थोड़ा सा नमक ऐड करना है और थोड़ा सा हल्दी पाउडर, और इसी के साथ मैं ऐड करूँगी थोड़ा सा सरसों तेल। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। इससे क्या होता है ना, बर्तन में भी ये गम जैसा लग जाते हैं तो ऑयल डालने से वो चीज़ नहीं होते हैं।
गम जैसे लगने से भी बहुत आसानी से ये छूट भी जाते हैं। तो चलिए अब इसे गैस के ऊपर चढ़ा देते हैं। चढ़ाने के बाद हम क्या करेंगे, गैस को ऑन कर देंगे और ऑन करके इसे कम से कम एक सीटी आने तक वेट करेंगे। जैसे एक सीटी आ जाए ना, गैस का फ्लेम हमें बंद कर लेना है। तो मैंने इसमें ढेर सारे प्याज लिए हैं, मतलब लगभग 400 से 500 ग्राम करीब मैंने प्याज लिया है। और प्याज को पहले अच्छे से छील लेते हैं। ये जो रेसिपी मैं बनाने जा रही हूँ ना, इसमें प्याज का इस्तेमाल थोड़ा ज़्यादा ही होता है, तब ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं और खाने में बहुत अच्छा लगता है। रोटी के साथ, पराठा के साथ बहुत ज़्यादा मज़ा आता है और आप चाहे तो इसे चावल के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं। तो प्याज को इधर ना लंबाई में चॉप्ड करना है। अब मैंने लिया है लहसुन, अदरक और हरी मिर्च। तो चलिए लहसुन का जो छिलके हैं ना, इसे पहले निकाल लेती हूँ। मैंने लहसुन को ना पाँच मिनट तक पानी में भिगो के रखा था, क्योंकि इससे क्या होता है, छिलका बहुत ही आसानी से फटफट से निकल जाते हैं। तो इसीलिए, और ये रेसिपी में थोड़ा ज़्यादा प्याज और ज़्यादा लहसुन का ही इस्तेमाल होते हैं। तो देखिए कटहल जो है ना, वो परफेक्ट, एकदम परफेक्ट सॉफ्ट हो गए हैं और ये मीडियम साइज़ के थे, ये ऐसे ही जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। तो इसे पानी से हमें निकाल लेना है और पानी को फेंक देना है। ये पानी हल्का सा कसा सा होता है, इसे हम सब्जी में बिल्कुल यूज़ नहीं करेंगे, तो इसे हम फेंक देंगे। बहुत कोई ये पानी को इस्तेमाल कर लेते हैं, पर वो भी कर सकते हैं, पर मुझे लगता है कि ये कसा सा हो जाते हैं। अब मैंने एक मिक्सिंग जार लिया है, इसमें मैंने ऐड किया है आ, हरी मिर्च, लहसुन और अदरक। तो हरी मिर्च, लहसुन, अदरक थोड़ा सा ज़्यादा ज़्यादा ही मैंने यूज़ किया है और इसे बिल्कुल दरदरा सा पीस लेना है। एकदम स्मूथ सा पेस्ट हमें नहीं चाहिए, दरदरा सा पेस्ट आप कर सकते हैं। और अब मैंने एक कढ़ाई में लिया है बस थोड़ा सा सरसों तेल। तेल गरम होते ही इसमें उबले हुए कटहल को ऐड कर लेंगे और कटहल को अच्छे से हमें भून लेना है, बहुत ही अच्छे से हाँ हमें भून लेना है। भूनते समय फ्लेम को रखना है बिल्कुल मीडियम। ये नॉन स्टिक कढ़ाई है तो ये बिल्कुल चिपकेंगे नहीं, तो इसीलिए कटहल भूनने के लिए मैंने इसे कढ़ाई का इस्तेमाल किया है। तो बहुत अच्छे से ब्राउन होके ना ये भून जाते हैं। आप चाहे तो नॉर्मल कढ़ाई भी यूज़ कर सकते हैं, पर उसमें अच्छे से ऑयल लगा के गरम कर लीजिएगा, तब ये चिपकेंगे नहीं। अब मैंने लिया है दूसरे कढ़ाई, इसमें मैंने डाला है सरसों तेल। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर सरसों तेल से बहुत अच्छा टेस्ट आता है इस सब्ज़ी में। और तेल गरम होते ही मैंने इसमें ऐड किया है साबुत ज़ीरा और इसी के साथ खड़े गरम मसाले और सूखी दो लाल मिर्च और तेज़पत्ता।
अब इसमें ऐड कर लेते हैं हल्दी पाउडर। ऑयल में हल्दी पाउडर ऐड करने के बाद अच्छे से सारे मसालों को चटकने देते हैं। इसके बाद हल्का सा चलाने के बाद इसमें ऐड करेंगे प्याज ढेर सारे, जो मैंने काट के रखा था। एकदम लंबाई में चॉप्ड करना है, तभी ये प्याज कटहल की सब्ज़ी ना खाने में मज़ा आता है। तो प्याज को हमें अच्छे से भून लेना है। तो सबसे पहले प्याज को मैंने ऐड कर लिया है। तो चलिए मीडियम फ्लेम में इसे अच्छे से भून लेते हैं। प्याज को भूनते समय इसमें ऐड करेंगे हम थोड़ा सा नमक। नमक डाल के प्याज को भूनेंगे तो ये बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे और इसका जो पार्ट्स है ना ये आपस में और चिपके हुए नहीं रहेंगे, आपस में खुलने लगेंगे। तो देखिए एकदम परफेक्ट कितना प्यारा लग रहा है ना। इतनी मतलब इतनी दूर प्याज को फ्राई करने के बाद इसमें ऐड कर देंगे टमाटर। टमाटर को मैंने मीडियम पीसेस में कट करके रखा था। अब टमाटर ऐड करने के बाद इसके ऊपर भी हल्का सा नमक ऐड कर लेंगे कि ये जल्दी सॉफ्ट हो जाए और इसे हल्का सा चला लेंगे। एक दो मिनट इसे लो फ्लेम में चलाने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे हरी मिर्च, अदरक और लहसुन का पेस्ट, क्योंकि ये भी कच्चे हैं, ये भी इसके साथ भुना जाएगा ना तो कच्चे स्मेल बिल्कुल नहीं आएंगे। तो इस स्टेज में इसको ऐड कर लेना है और सारे चीज़ को एक साथ हमें भूनना है, वो भी बिल्कुल लो फ्लेम में और ढक ढक के हम इसे फ्राई करेंगे, मतलब पकाएंगे। तो चलिए इसे ढक देते हैं और ढक के एक से डेढ़ मिनट तक वेट करते हैं। और जैसे ही कुछ देर हो जाए तब ढक्कन निकाल के इसे हल्का सा चला लेना है। तो अच्छे से ये सॉफ्ट हो चुके हैं और टमाटर भी सॉफ्ट होने लगे हैं। तो अब इसमें ऐड कर देंगे मसाला। तो धनिया पाउडर मैंने इधर ज़्यादा इस्तेमाल किया है, लगभग डेढ़ चम्मच करीब, और एक चम्मच से थोड़ा सा कम जीरा पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी में यूज़ करना है, मतलब छोटे चम्मच के लगभग तीन चम्मच मैंने ऐड किया है। आप डेढ़ चम्मच करीब कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर सकते हैं। और इसी के साथ गरम मसाला पाउडर भी मैंने ऐड किया है। कश्मीरी लाल मिर्च से कलर अच्छा आता है तो इसीलिए मैंने कश्मीरी लाल मिर्च का इस्तेमाल किया है। तो अब इसे देख लीजिए, ढक के पकाने से ये कितना परफेक्ट एकदम कलर आया है और बहुत अच्छे से पक भी गए हैं, एकदम परफेक्ट। मतलब जो मसाला है ना ये बहुत अच्छे से कुक हो चुके हैं। स्टील का कढ़ाई में जितना भी आप लो फ्लेम रखें हल्का सा नीचे चिपकते हैं, पर इसे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब इसमें ऐड किया है मैंने कसूरी मेथी, इससे टेस्ट और ज़्यादा इन्हेंस हो जाएंगे। आप चाहे तो हल्का सा कसूरी मेथी को भूनने के बाद क्रश करके लास्ट में भी ऐड कर सकते हैं, पर मैंने इस स्टेज में ही ऐड कर लिया है। अब इसमें ऐड कर लेते हैं कटहल, भुने हुए कटहल जो मैंने पहले ही भून के रखा था। अब इसे ऐड करके अच्छे से मसाला के साथ हमें मिक्स करना है। बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। कम से कम दो से तीन मिनट तक अच्छे से इसे मिक्स करके धीरे धीरे पकाना है। तो कढ़ाई गरम है और कढ़ाई भाग भी रहे थे, तो इसीलिए मैंने क्या किया ना, एक टॉवल से कढ़ाई को पकड़ लिया और पकड़ के अच्छे से कटहल को मसाला के साथ मिक्स किया है। तो देखिए अभी से कितने प्यारे लग रहे हैं और कटहल भी पूरी तरह से पके हैं। और अब इसमें डालना है टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक तो मैंने प्याज और टमाटर में ऐड किया था, तो समझ के नमक को ऐड करना है। आप चाहे तो एक साथ बाद में भी ऐड कर सकते हैं, पर थोड़ा थोड़ा करके ऐड करने से क्या होता है ना, सब्जी टेस्टी बनते हैं। अब इसमें मैंने ऐड किया है थोड़ा सा पानी, बहुत ज़्यादा पानी नहीं, बस थोड़ा सा पानी। इसे हल्का सा आपस में मसाला और कटहल को मिक्स होने के लिए बस थोड़ा सा पानी डाल के इसे ढक देना है दो से तीन मिनट के लिए और अच्छे से बस मिक्स होने देना है। माने सब कुछ जो फ्लेवर है ना वो कटहल में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए, इसीलिए बस हल्का सा पानी ऐड करना है। तो देखिए कितना प्यारा लग रहा है। ऐसे कटहल की सब्ज़ी खाने में सच में बहुत टेस्टी लगेंगे। आप एक बार ज़रूर से बना के देखिए। और सबसे लास्ट में ऐड करना है ज़्यादा से ज़्यादा धनिया पत्ती, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। और अच्छे से मिक्स कर लेना है और मिक्स करके गैस का फ्लेम हम तुरंत बंद कर लेंगे। इससे ज़्यादा हमें बिल्कुल नहीं पकाना है। तो देखिए आप हल्का सा ग्रेवी रख सकते हैं, पर ग्रेवी वाले कटहल से ज़्यादा ये सूखी कटहल ना खाने में ज़्यादा अच्छा लगते हैं। कभी-कभी पराठा रोटी के साथ ऐसे बना के देखिए तो बहुत अच्छा लगेगा। और दाल के साथ, चावल के साथ ऐसे सूखी सब्जी एक बना लीजिए, सही में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं। तो मैं आज इसे रोटी के साथ सर्व कर रही हूँ। तो, तो ऐसे ढेर सारे प्याज डाल के कभी ऐसे सूखी कटहल की सब्ज़ी बना के देखिए, सही में बहुत अच्छा लगेगा। और आपको अगर और कलर पसंद है ना तो और कश्मीरी लाल मिर्च आप इसमें ऐड कर सकते हैं। ऐसे ये देखने से ही बहुत टेस्टी लग रहे हैं। और कटहल जो है ना, मैं आपको दिखा रही हूँ, कटहल भी बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। वो आप देख के ही समझ जाएंगे कि इतने सॉफ्ट सॉफ्ट कटहल खाने में ना सही में बहुत टेस्टी लगता है। कभी ऐसे आप खा के देखिए, ऐसे प्याज और कटहल के जो कम्बिनेशन है ना वो बहुत ज़्यादा टेस्टी बना देते हैं सब्जी को। तो अब इसे चलिए एंजॉय करती हूँ। अगर ये रेसिपी आपको अच्छा लगा है तो ज़रूर से दोस्तों एक लाइक ज़रूर कीजिए। फिर से मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। आप सब अच्छे रहिए। Bye bye.